तो एक मैडम है, इनको घंटा फर्क नहीं पड़ता, ये कुछ भी करेंगी, इनको किसी से मतलब नहीं, बस हमारे पति से हमको मतलब है, बाकी किसी से मतलब नहीं है। कौन हमारे बारे में अच्छा सोचता है, कौन हमारे बारे में गलत सोचता है, हमको किसी से नहीं लेना, बस हमारे पति से। ऐसा ही इनका कुछ शब्द रहता है आए दिन इनके ब्लॉग में। तो जब आपको बस ओनली पति से मतलब था तो आप ओनली पति से किसी अनाथालय के लड़के से शादी कर ली होती। सच्ची है मगर कड़वी है। हर शादीशुदा लड़की के ज़िंदगी में उतार चढ़ाव आता है, मगर इनके ज़िंदगी में तो चढ़ाव क्या उतार, ऐसी आपकी हरकतें रहेंगी ना। सास अभी तो एक दो दिन के लिए मायके जा रही है, ऐसा ना हो कि आपको या हमेशा मायके के लिए भेज दे या खुद ही हमेशा वो अपने मायके चली जाए। क्योंकि देखो, मुझे वो कमेंट एक आया था कि इनके देवर का नेचर हंसी मजाक जैसा है, मैं इनके देवर को अच्छे से जानती हूँ, ये जब हंसी मजाक करती, अगर देवर मजाक में मार दिया तो वो वीडियो दिखा के पब्लिक को क्या बताना चाहती कि मेरा देवर विलेन है, हमारा देवर बहुत गंदा है, मैं बहुत अच्छी हूँ। इनको ये वीडियो डालना नहीं चाहिए था। तो ये भी बात है, जब आप देवर को बार बार पोक करेंगी, मजाक करेंगी, तो देवर भी भाई हाथ छोड़ेगा, एक लिमिट रहता है इंसान सामने वाला। और ये अपनी आए दिन हर वीडियो में हमारे घर ये होता है, हमारे घर वो होता है, हमको छोड़ के चली गई, मायके तो नहीं जाना चाहिए था। सही बात मैं बोलती हूँ, मायके नहीं जाना चाहिए था, मगर जिस हिसाब से आप कारनामे कर रही हैं ना, तो उसके हिसाब से तो भाई उनको मायके जाना ही पड़ेगा, क्योंकि उनके रहने न रहने से आपको तो कोई फ़र्क नहीं है। यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि उनकी सास को भी थोड़ा इसको समझाना चाहिए। अगर उनके अंदर भी कोई ईगो है कि मैं इसके सामने नहीं Anshu के झुकूंगी, तो उनके सास को भी एक बार समझाना चाहिए कि बेटा ये सब जो तुम कर रही हो ना, यूट्यूब पे आने के बाद एक दो साल बाद घर की इज्जत जाती है, लेकिन तुम तो आते ही लिपा पोती मचा के रख दी हो। तो इनके सास को भी समझाने की ज़रूरत है, मगर यहाँ कोई समझाने की क्या, ये सबको ही समझाने के लिए मैडम बैठी है। तो कल इनका मैं ब्लॉग देख रही थी Anshu का, तो काम कर रही थी बेचारी, दया तो आ रहा था कि काम ये नहीं की है, बस नाची गाई उछड़ी कूदी हैं, जो बस इनके ब्लॉग में दिखता है कि उस टाइम ये खुश रहती, घर का काम कर रही थी। मेरा पहली बात मैं Anshu ये बोलूँगी, मैं भी राजपूत हूँ, तुम भी राजपूत हो, तुमको शुरुआत में ये टी शर्ट पहन के लेगी पहन के करने को आ, मतलब काम करने को मिल रहा है, बहुत बड़ी बात है, तुम उन लोग का एहसान मानो। नहीं तो कम से कम एक से छः महीना तक साड़ी लिपेट के इंसान को यहाँ तक करके कितना भी अच्छे घर में चले जाओ, इतना तुमको फॉलो करना ही पड़ता है। आप बोलेंगी कि बड़ा ज्ञान की बक रही हो, तो ज्ञान नहीं बता रहे बेटा, जो सच्चाई वही बता रहे हैं। तो आपको तो बहुत छूट है कि आप जब मन करे अपने मायके चली जा रही हो, जब मन करे आ रही हो, जब मन करे खा रही हो, जब मन करे सो रही हो, जैसे मन करे वैसे घूम, तुमको कोई देख के बोल ही नहीं सकता कि तुम ससुराल में हो। और रही बात आपके सास को क्या अच्छा लग रहा होगा, अभी आपकी नई नई शादी हुई है और आप यूट्यूब पे टी शर्ट पहन के बिना दुपट्टे का, अभी नहीं, मैं देखो ये नहीं बोल रही हूँ कि इंसान को रहना चाहिए, लेकिन अभी आपकी नई नई शादी, हर सास को अरमान रहता है। एक तो अपनी सास की बड़ी बहू है, उनको तो काफ़ी अरमान रहा होगा भाई कि मेरी बहू आएगी, संस्कारी बहू बनेगी। चलो मैं नहीं बोलती, सब सबके अंदर बचपना रहता है, धीरे धीरे इंसान सब कुछ सीख ले, लेकिन जैसे मन करा वैसे आप यूट्यूब पे कोई भी ब्लॉग अपलोड कर दे रहे हो, तो ये सब चीज़ें देखो किसी को भी पसंद नहीं आएगा। और आए दिन अपने ससुराल वालों को शिकायत करती रहती है सास। और कल बोली कि चाय लेके गए थे अपने देवर को, मगर वो चाय नहीं लिए, बाहर से पी के आए, बाहर से पी के आ गए और हमको क्या ही करना है। तो यहाँ पे Anshu का कहना है कि हमको सिवान बहुत ज़रूरी काम से जाना है, मगर मम्मी भी नहीं है, देखते हैं क्या करना चाहिए। तो नहा इनकी सासू माँ घर पे इनको अकेले छोड़ के चली जाती हैं। और एक लोग का कहना था कि जैसे इनकी शादी हुई थी ना Anshu और शुभम का, वैसे ही इनकी सासू माँ शादी के एक दो दिन बाद ही छोड़ के चली गई थी कहीं दर्शन करने के लिए। नई नई बहू को कोई ऐसे छोड़ के जाता है क्या? तो इनके घर में और बहुत लोग थे, इनकी मौसी, बहुत से ऐसे लोग रहते, इनकी मौसी सास जो हमेशा इनके साथ रहते, शायद उनके ऊपर जिम्मेदारी छोड़ के गई थी, या Anshu का पहले से नेचर जानती रही होंगी भाई Anshu अपनी मनमानी करेगी। तो Anshu बोली वो तो चली गई है, अब हम देखते हैं कि जाना चाहिए कि नहीं। आज Anshu का ब्लॉग आता है जिसमें Anshu अपना घर का काम वाम दिखाती, बर्तन धोते होते दिखाती है। उसके बाद Anshu इमोशनल थी, मतलब वो उसके अंदर क्या है ना, मुझे आज तक उसका नेचर समझ ही नहीं आया। तो उसको डर लग रहा था, घर में अकेली थी ना, शायद ससुर भी नहीं थे, सास भी नहीं थी, देवर भी नहीं थे, कोई नहीं था, उसको बहुत ज़्यादा डर लग रहा था। तो उस ब्लॉग में ही रोना स्टार्ट कर दी। अब समझो ब्लॉग में रो रो दिखा रही है तो उनके जो घर का इज्जत है कितना जाता होगा। सब बोलते होंगे ना नई नई बहू आके यूट्यूब पे अपने घर का तमाशा किए। देखो रियलिटी तो यही है। तो उसमें उसके बाद वो अपना रोई गाई जो आए दिन ब्लॉग में स्टार्ट शुरू से ही यही उनका ड्रामा फना है। उसके बाद वो अपना रोई गाई, फिर उसके बाद वो अपने आती हैं सिवान आती हैं, अपने से खोइछा वोइछा ली और सिवान आती हैं कोई बहुत ज़रूरी काम से। तो ये सबका यही कहना है कि देखो ना सास घर पे, ये भी घर से आ गई, अब इनको इतना कौन सा ज़रूरी काम था कि इनको इतना जल्दी सिवान आना चाहिए था। लेकिन कहीं ना कहीं Anshu जो कर देवर भी यूट्यूब पे रहते, एक मैं रख रही बात, तो ये जो अपने ससुराल वालों की गलती बता रही हैं तो क्या उनके देवर भी अपना पॉइंट रखते तो कितना बड़ा मुद्दा होता, आए दिन एक मुद्दा खड़ा होता। लेकिन इनके घर वाले यूट्यूब पे नहीं है तो अपनी बातें नहीं रख पा रहे हैं। और मैडम क्या बोल रही हैं, गई थी एक दिन काम से, अपनी सास को बोल रही थी, वो तो गई थी एक दिन काम से, अब जाके वहीं टिक गई हैं, आ नहीं रही हैं, कौन सा उनको काम है। मतलब यार वो क्या बोल रही है उसको खुद नहीं समझ है कि अपने सास को कुछ नहीं समझती, देवर को कुछ नहीं समझती, किसी को भी कुछ समझने को तैयार नहीं है और सबको बोलती है भाड़ में जाओ, बस हमारे पति से मतलब है। तो ऐसे आप बोलोगे, वीडियो में आप डायरेक्ट बोल रहे हो तो आप वीडियो के बाद कितना कुछ उन लोग को बोलते होगे। सब बता दूं किस चीज़ का घमंड हो गया है, रियलिटी बताती हूँ मैं। ये जो यूट्यूब पे आ गई है वो जानती है मैं अच्छा खासा कमा लूँगी, सब मेरे पीछे आगे नाचेंगे गाएंगे और मैं महारानी की तरह बैठी रहूँगी, मैं किसी को कुछ भी बोलूँगी तो ऐसा कुछ नहीं था। और जहाँ तक रहा देवर हाथ उनके ऊपर उठाए तो देखो जब मुंह लगा लोगी तुम देवर को हमेशा उल्टा पुल्टा बोलोगी, देवर तुमको बोलेगा, तो ये चीज़ होगा। और ये अपनी शादी के टाइम का भी बता रही थी कि अपने साथ देवर को ही बोल रही थी कि वो जैसे ही स्टेज पे पहुंचा डे वन से ही हमको टारगेट करना स्टार्ट कर दिया। तो बहुत लोग का था कि इसकी ननद से इसका नहीं जमता, इसीलिए रक्षाबंधन पे Anshu जब रक्षाबंधन पे उसकी ननद आई थी तो झगड़ा बगड़ा करके वहाँ से भाग आई थी। भाई वो तो मैं नहीं बोल सकती कि झगड़ा करके आई थी, झगड़ा तो हुआ था तभी ना घर छोड़ के चली गई थी, कहाँ से जा रही थी भगवान ही जाने। तो यहाँ तक इंस्टा पे अपनी ननद को अनफॉलो भी कर दी है Anshu. और बहुत सी चीज़ें बहुत है, मतलब देखो पब्लिक ना जो रहती छोटे छोटे पॉइंट पकड़ती कि आप कहाँ पे गलत हो कहाँ पे सही हो। तो भाई क्या होगा भगवान ही जाने, Anshu से राम ही बचाए। और कोई भी ऐसी बहू पसंद नहीं करेगा कि जो बहू आते ही तमाशा बना के अपने घर का रख दिया हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर, लाइक करेगा, शेयर करेगा। बाय दोस्तों, रखिए अपना ख्याल।